टेम इडिया के पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी के सन्यास को लेकर बीते कई महीनों से तमाम चर्चाएं चल रही हैं और धोनी कब टीम में वापसी करेंगे इसका अंदाजा कोई नहीं लगा पा रहा है कभी कोई कहता है कि धोनी अब कुछ और साल खेलेंगे तो कभी कोई कहता है कि धोनी को अब अन्तिम विदाई मैच खेला है बता दें आपको कि बीते दिनों बेजिस्टे आई के मुखे चन करता है MSK परसाद ने भी कहा था कि वो अब धोनी से आगे सूच रहे हैं पुकाबले में जिस तरीके से रिशाप पंद का प्रदर्शन रहा और DRS के गलत फैसले रिशाप पंद ने लिए उसके बाद महेंदर सिंग दोनी की वापसी की उमीदे और जादा बढ़ने लगी क्योंकि फैंस को महेंदर सिंग दोनी वापस टीम में चाहिए थे ऐसे में टीम कॉम्बिनेशन को लेकर टिमिंजा के फूर कपतान राउल द्रविट ने भी अपनी चुक्पी तोड़ी है जिया खबरों की माने तो एक इंटर्व्यू में राउल द्रविट ने साब का कि रिशाप पंद को अभी दोनी बनने में समय लगेगा और रिशाप पं होत किसमत की बात है ऐसे में ऐसे खिलाडी को टीम से भाân करना कहीं से भी सही नहीं है याने की द्रविट ने बातों के इशारा कर दिया कि महेंदर